Balance Pitch पे टीम कैसे बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर कोई भी मैच होता है उसका जो पिच कंडीशन होता है वो बैलेंस होता है, पिच बैटिंग और बॉलिंग सेम को सपोर्ट करता है, तो उस सिनेरियो में आपकी जो टीम बनती है Dream11 पे वो किस तरह का आपको बनाना होता है। और आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि Balanced Pitch होता क्या है और इसको आपको कैसे पता करना होता है कि आज का जो पिच है ये Balanced Pitch है या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच है। क्योंकि कहीं पे भी मैच होता है तो इस पिच बैलेंस है या बैटिंग या बॉलिंग फ्रेंडली है, इसका जानकारी आपको पिच क्यूरेटर से ही मिल सकता है, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं कि आप जो है इतनी डीपली जाके आप पता कर सके कि, कि ये कैसी पिच है। उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसको चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने Dream11 ऐप को ओपन कर लेना है और जिस भी मैच में आपको मैच लगाना है वहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं लंका प्रीमियम लीग का मैच है ग्यारह अगस्त को, दाम्बुला ओरा वर्सेस गाले टाइटंस। यहाँ पे मैं आपको इस यहाँ पे मैं आपको इस मैच में पिच कंडीशन और पिच किसको सपोर्ट करने वाला है और साथ ही साथ आपको अगर Balanced Pitch है तो उस पर टीम कैसे बनाना है ये आपको मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले अगर आप इसमें जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे, यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे ऊपर आप देखेंगे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा गुरु टीम्स का ट्राई now गो, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आगे के जो ऑप्शन है मैच स्टेट्स, मैच स्टेट्स पे आपको क्लिक कर देना है। मैच स्टेट्स जो आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा वेन्यू एंड स्टेट्स। यहीं से आपको ये पता चल जाएगा कि ये पिच किसको सपोर्ट करने वाला है, बैटिंग को सपोर्ट करने वाला है, बॉलिंग या दोनों को सपोर्ट करने वाला है, जिसका मतलब होता है Balance Pitch. तो यहाँ पे जो पिच का है ऑप्शन, इसी में आपको ये चीज़ देखने को मिल जाता है, गुड फॉर पेसर्स और वेदर रेनी, मतलब कि पिच तो बैलेंस्ड है लेकिन ये पेसर्स के लिए अच्छा है और जो मौसम कंडीशन है वो रेनी, बारिश होने की संभावना है। तो यहाँ पे आपको जाके पिच कंडीशन आसानी से पता चल जाएगा और एक्यूरेट पिच कंडीशन आपको यहाँ से पता चलेगा। यहाँ पे आप व्यू मोर पे जब क्लिक करेंगे तो आपको और भी डिटेल देखने को मिल जाएंगी। जो प्लेयर के स्टैट्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे, हेड टू हेड आप कंपैरिजन करना चाहते हैं वो भी यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। किस प्लेयर का इस पिच पे कितना अच्छा परफॉर्मेंस है ये देखने को मिल जाएगा और कौन सा प्लेयर इस पिच पे फ्लॉप रहता है ये भी यहाँ से आपको पता चल जाएगा। पिच बॉलिंग फ्रेंडली है, बैटिंग फ्रेंडली है या पिच और पिच अगर बैलेंस्ड है तो आपको यहाँ से पता चल जाएगा। आगे हम बात कर लेते हैं, ये तो हो गया आपको एक ऑप्शन जहाँ से मैंने बताया कि आप यहाँ से पता कर सकते हैं। दूसरा मैं आपको बता देता हूँ कि आप वहाँ से भी ईजिली पता कर सकते हैं, वो होता है आपको सिंपल अपने ऐप स्टोर पे या प्ले स्टोर पर जाके फ़ैन कोड ऐप डाउनलोड कर लेना है। फ़ैन कोड आप ऐप जब डाउनलोड कर लेंगे, उसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का रहेगा ऑप्शन। किसी भी मैच पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे आपको फैंटेसी पे क्लिक कर देना है। फैंटेसी पे जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप देखिए आपको वेन्यू एंड टीम स्टेट्स का ऑप्शन आ रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपको टीम का पता चल जाएगा कि Balance Pitch है या किस तरह पिच कंडीशन यहाँ से भी आपको आसानी से पता चल जाएगा। जो प्लेयर्स के जो कंपैरिजन डिटेल हैं वो भी आपको यहीं से देखने को मिल जाएगा। दो ऑप्शन मैंने बताया है, दोनों से आप जो है आसानी से ये पता कर सकते हैं कि पिच कंडीशन क्या है और पिच किसको सपोर्ट करने वाला है। आइए हम बात कर लेते हैं कि जब आपको अगर टीम बनाना है तो आपको किस तरह के टीम बनाना है Balance Pitch के समय। यहाँ से मैंने आपको सबसे पहले बताया वेन्यू स्टेट्स पे जाके आप जो है pitch report देख सकते हैं और सबसे पहले मैच लगाने के लिए जाइए तो आप pitch report जरूर देख लीजिए, पिच किसको सपोर्ट कर रहा है। और यहाँ का एवरेज रन स्कोर क्या है ये आप देख सकते हैं, एक सौ इक्यावन है। तो व्यू मोर पे आप क्लिक करके ये चीज़ें सारी प्लेयर स्टेट्स देख सकते हैं, दोनों जितने प्लेयर उनके खेले होंगे इस पिच पे वो सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे हेड टू हेड भी कंपेरिजन देखने को मिल जाएगा कि दोनों टीमों ने कितने मैच खेले हैं और कितने कौन मैच जीता है। तो और भी रिकॉर्ड देखना चाहते हैं तो व्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ भी बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलने वाले हैं। आइए हम बात कर लेते हैं कि टीम कैसे बनाते हैं। सिंपल आपको टीम पे क्लिक कर देना है, क्रिएट टीम पे जाना है। जब आप टीम बनाने के लिए जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखिए ऊपर ही देखने को मिल जाता है गाइड का ऑप्शन। यहाँ पे पिच बैलेंस है, गुड फॉर पेस है, एवरेज स्कोर एक सौ इक्यावन है। थोड़ा सा और ड्रैग करेंगे, स्टेडियम नेम है, यहाँ से आपको भी ये पता चल जाएगा। दोस्तों अगर पिच बैटिंग फ्रेंडली है तो आप जो कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करते हो उसमें आप जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों में बैट्समैन को सिलेक्ट करते हो। और अगर बॉलिंग फ्रेंडली होता है तो वहाँ से आप ऑलराउंडर और एक बॉलर को सिलेक्ट कर सकते हैं बॉलिंग फ्रेंडली। लेकिन अगर पिच बैलेंस्ड है तो उस पर किस तरह का टीम बनाना है, मैं आपको इस मैच में टीम बना के आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे प्लेयर बाय प्लेयर उसके प्रोफाइल पे क्लिक करके उसके डिटेल्स आपको यहाँ से चेक कर लेना है। देखिए यहाँ पे प्लेयर बाय प्लेयर जब आप क्लिक करेंगे तो इसके क्रेडिट पॉइंट होते हैं। यहाँ से देखिए क्रेडिट पॉइंट का कहीं गिरा तो नहीं है, नहीं गिरा है तो प्लेयर ठीक ठाक है। और इनका जो ड्रीम टीम है सिक्सटी परसेंट है, एवरेज पॉइंट फिफ्टी वन है, मतलब प्लेयर ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ से प्लेयर के डिटेल चेक करके एक प्लेयर जब सिलेक्ट करना हो तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से हमने टीम शेफर्ड को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से हम बैट्समैन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको सेम फार्मूला अपनाना है। प्लेयर बाय प्लेयर के प्रोफाइल पे क्लिक करके आप उनके डिटेल को यहाँ से चेक कर सकते हैं, उनकी परफॉर्मेंस देख सकते हैं, उनके Dream11 पॉइंट को देख सकते हैं और उनके ड्रीम टीम में कितने परसेंट हिस्सेदारी है ये चेक करके आप टीम बना सकते हैं। यहाँ से मैं एक टीम बना ले रहा हूँ। तो देखिए यहाँ से मैंने टीम बना ली है। Balance Pitch और बैटिंग पिच और बॉलिंग पिच क्या होता है, इसमें सबसे मेन होता है कि कैप्टन वाइस कैप्टन। आप कैप्टन वाइस कैप्टन तभी सिलेक्ट करते हो, pitch report आपको पता होगा तभी आप अच्छा से कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर पाओ। अगर बैटिंग पिच है तो आप उसमें बैट्समैन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हो। अगर बॉलिंग पिच है तो आप एक बॉलर को ले सकते हो और एक ऑलराउंडर को ले सकते हो। लेकिन Balance Pitch में आपको क्या करना है, आपको यहाँ से एक अच्छा सा कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको जो परसेंटेज है यहाँ से भी देख के आप कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन दे दे रहा हूँ। यहाँ से कैप्टन में साकिब अल हसन की बना रहा हूँ और वाइस कैप्टन दासुन सनका को। उसके बाद इसको आप सेव कर दीजिए।
मैंने एक ही टीम से जो है कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया है क्योंकि इस टीम का परफॉर्मेंस अच्छा है, लेकिन जो अगली टीम है उसका परफॉर्मेंस थोड़ा कम है। तो इनके जो प्लेयर्स हैं वो अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं मैच के अंदर, और अगर पिच बैलेंस है तो यहाँ से आप ऑलराउंडर को ज़्यादा प्रेफर कर सकते हैं। और हम बात कर लेते हैं साकिब अल हसन की, ये थोड़े इनके बैटिंग ऑर्डर में भी चेंजेस रहते हैं। ये पहले बैटिंग करने के लिए आते हैं और दसुन सनका भी आपको पहले बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ और इनको बॉलिंग का हम बात कर लेते हैं तो इनको चार चार ओवर ज़रूर मिल जाएगा फेंकने के लिए, उसमें आपको एक दो या तीन विकेट आसानी से ये लोग निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ से सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको ऐड बैकअप सेलेक्ट कर लेना है। बैकअप जो प्लेयर हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट करके अपने बैकअप प्लेयर को भी तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है Balance Pitch में किस तरह से team बनाना है और Balance Pitch होता क्या है, इस बारे में मैंने आपको इस video में बता दिया है।